जब आप समझाने निकलेंगे तो जो सौ लोगों से जब आप बात करोगे तो आपकी बात को समझने वाले लोग उसमें से कोई एक का दुक्का या मैक्सिमम पाँच या दस तक मिलेंगे। अब आपने बात किससे करी है अभी तक? आपने बात करी है जो आपके दोस्त हैं, जो आपके परिवार वाले हैं, जो आपके साथ काम करते हैं। अगर आपने केवल उनसे बात की है तो वो नहीं समझेंगे। उनको समझाने के लिए उनके इंटरेस्ट का व्यक्ति, यानी अगर वो खेती करते हैं तो खेती वाला सुनील आएगा, एजुकेशन पर वो कुछ सुनना चाहते हैं तो मैं आऊँगा, आयुर्वेद पर सुनना चाहते हैं तो हेल्थ का इश्यूज हैं तो वो आयुर्वेद वाला आएगा बंदा। तो उसका स्पेशलिस्ट आपको दूसरे गांव से इंपोर्ट करना पड़ेगा। ये मतलब मैं अपनी बात ये नहीं कही, मतलब ये तो हमने बताया है। यदि आपके सर्कल में, आपकी टीम में अगर ऐसा व्यक्ति है जो इन मुद्दों पर काम कर रहा है तो आपके वहां पर वो साथी आएगा। तो कहने का मतलब ये हुआ कि अपने गांव में के लोगों को समझाने के लिए दूसरे गांव से लोगों को बुलाइए, और खुद अगर आपको बात समझ में आ गई है तो आप उसके गांव में समझाने के लिए जाइए। ये सबसे बेस्ट तरीका है। अपने दोस्तों, रिश्तेदारों और परिवार के लोगों को खुद कभी भी मत समझाइए, ये बहुत बड़ी मिस्टेक होगी हमारी। उनके साथ बात करने का मतलब दिमाग ख़राब करना ही है, क्योंकि जितना नज़दीक का रिश्ता होगा उतना ही हम कम समझा पाएंगे उन लोगों को। दूसरी बात मेंटल हेल्थ ठीक रखने की है, तो उसके लिए एक ही बात है जो सर्वोपरि है, वो यही है कि आपको केवल अपना काम करना है, परिणाम की चिंता आपको नहीं करनी है। उसका रिजल्ट क्या निकलता है वो नहीं करना है। अगर दिमाग पर बोझ लेकर काम करेंगे तो हम अभी तक पागल हो चुके होते, लेकिन हमको कुछ वाहियात सी बातों पर हंसना भी होता है, हमें बिना मतलब भी हंसते रहना होता है, ताकि हम अपने दिमाग को दुरुस्त रख पाएँ अगली बार अगली मीटिंग में जाने के लिए। यदि हम नतीजों से प्रभावित होते तो हम बहुत दिनों पहले रुक चुके होते, क्योंकि हमने जितनी मेहनत की है मतलब इस पूरे अभियान को लोगों को जगाने में, उतने लोग नहीं जागे हैं, बल्कि उसका दस प्रतिशत भी लोग नहीं जागे हैं। तो हमें हमारी मेहनत बेकार नहीं लगती है। जब हमारे सामने कभी भी कहीं से भी एक यूथ आकर के बोलता है कि सर आपके कहने से हमने नहीं लगवाई थी, आपने हमारे पूरे परिवार को बचा दिया, उसका धन्यवाद, इतना कह दिया, हालांकि वो मीटिंग में नहीं आता है, फिर भी हमें यह मालूम है कि हमने उस बंदे की ज़िंदगी बचाई। अब वो चार लोगों को वैसे जागरूक करेगा अपने आप ही, वो हमारे पास आकर के नहीं कर रहा है तो उसका ये मतलब नहीं है कि वो हमारे साथ नहीं है, वो उस विचार को आगे बढ़ा रहा है, ये बड़ी बात है। तो इन विचारों का ये बिंदु है।